नमस्कार दोस्तों। दोस्तों राजस्थान में कोई सी भी भर्ती हो, राजस्थान के उद्योग, राजस्थान में जो उद्योग है इनसे रिलेटेड एक पर्सन है जो एग्जाम के अंदर जरूर पूछा जाता है। तो आज सामने आपके सामने वही मैं 50 महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो आप अंत तक मेरे साथ बने रहे। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes पर। जो नए साथी है वो चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बार सभी मित्र वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, राजस्थान में रेल वैगन का कारखाना सिमको स्थित है टोंक, भरतपुर, जयपुर या डूंगरपुर। ये बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत सारे एग्जामों में आया भी है दोस्तों। रेल वैगन कारखाना राजस्थान के अंदर भरतपुर के अंदर है। दो नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो है, पत्थरों को तराशने से निकली सलरी से टाइल्स बनाने का देश का पहला प्लांट कहां बनेगा? कोटा, बूंदी, जयपुर या नागौर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और ये जो आपका प्लांट है वो कोटा के अंदर बनेगा। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, प्रदेश के किस औद्योगिक क्षेत्र में कौशल विकास केंद्र के रूप में जापान इंस्टीट्यूट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग की स्थापना होगी? नीमराना अलवर, किशनगढ़ अजमेर, बगरू जयपुर, नीम का थाना सीकर। तो दोस्तों प्रदेश के किस औद्योगिक क्षेत्र में कौशल विकास केंद्र के रूप में जापान इंस्टीट्यूट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग की स्थापना होगी दोस्तों? नीमराना अलवर के अंदर। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है? मार्च 2018 में राजस्थान में स्थापित प्रथम मेगा फूड पार्क कहां स्थित है दोस्तों? ये बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से पढ़ना इसको। इसका उद्घाटन संघीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री हरसिमरत कौर बादल द्वारा किया गया। सही चीज है। यह स्मार्ट मेगा फूड के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों ये मेगा फूड पार्क के नाम से जाना जाता है, तो ये सही नहीं है। यह अजमेर के रूपनगढ़ में स्थित है, ये भी सही है। तो यहाँ पे एक और तीन आपके सही है, तो सही रहेगा तीन नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए क्वेश्चन नंबर पांच, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में सम्मिलित होने के कारण राजस्थान के किन जिलों में औद्योगिक विकास की अत्यधिक संभावनाएं हैं? बूंदी झालावाड़, जैसलमेर जोधपुर, बांसवाड़ा डूंगरपुर, अलवर भरतपुर। तो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के अंदर अलवर और भरतपुर सम्मिलित किए गए हैं और यहाँ पर दोस्तों औद्योगिक विकास की अत्यधिक संभावनाएं हैं। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, राजस्थान स्टेट केमिकल वर्क्स उद्योग कहाँ स्थित है?
कहां पर है? Lunkaransar, Sambhar, Pachpadra, Didwana. Rajasthan state chemical works ये डीडवाना नागौर के अंदर है। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, भारत का पहला सफेद सीमेंट संयंत्र जेके व्हाइट सीमेंट कंपनी द्वारा कहां स्थापित किया गया? झारखंड, गोठन, बिहार, यहां पे ब्यावर या ब्यावर ही समझ लो दोस्तों, या आंध्र प्रदेश। सही रहेगा आपका दो नंबर ऑप्शन गोठन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित में से कौन सा एक राजस्थान में सीमेंट उद्योग का केंद्र नहीं है? बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। देखिए, गोठन, मोडक, ब्यावर और गुलाबपुरा। सीमेंट उद्योग की बात हो रही है, सीमेंट उद्योग का केंद्र कौन सा नहीं है? गुलाबपुरा। चार नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर नौ है, राजस्थान में सीमेंट उत्पादन के प्रमुख जिले कौन कौन से हैं? पहला ऑप्शन देखिए, बूंदी, चित्तौड़गढ़, कोटा, सिरोही एवं उदयपुर। ये पांचों के पांचों जिले सीमेंट उत्पादन में प्रमुख जिले हैं। एक नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस है, राजस्थान में कौन सा रसायन उद्योग का केंद्र नहीं है? रसायन उद्योग का इनमें से केंद्र कौन सा नहीं है? डीडवाना, सवाई माधोपुर, कोटा और अलवर। डीडवाना, कोटा, अलवर, यहाँ पे आपको रसायन उद्योग के केंद्र मिल जाएंगे, जबकि सवाई माधोपुर में नहीं मिलेगा दोस्तों। तो दो नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, सुमेलित कीजिए। यहां पर आपको क्या करना है दोस्तों? सुमेलित करना है। देखिए मित्रों, करते हैं सुमेलित। पहला है हमारे सामने हिंदुस्तान मशीन टूल्स, तो ये इन कहां पर उद्योग स्थित है? ये हिंदुस्तान मशीन टूल्स ये है अजमेर के अंदर। सफेद सीमेंट अभी अभी हमने पढ़ा था गोठन के अंदर। उर्वरक गडेपान, ये गडेपान नाम याद रख लेना उर्वरक का है तो। और विद्युत मीटर का जो कारखाना या उद्योग है वो जयपुर के अंदर। वापस देख लें इन चारों को क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सीधा क्वेश्चन बनकर आज आ सकता है। हिंदुस्तान मशीन टूल्स उद्योग स्थित है कहां पर है? तो यहां पे आपका रहेगा चार नंबर ऑप्शन सही। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, सुमेलित कीजिए। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर बारह में भी आपको क्या करना है? सुमेलित करना है दोस्तों। देखिए अशोक लीलैंड, अशोक लीलैंड का कारखाना कहां पर है? कहां पर है? अलवर के अंदर। National ball bearing, ball bearing कारखाना है ये दोस्तों आपके जयपुर में स्थित है।
आगे है Semcor glass limited, Semcor glass limited ये कहां पर है? कोटा के अंदर। और हिंदुस्तान रेडिएटर्स यह है जोधपुर के अंदर। सही रहेगा आपका यहां पे ऑप्शन नंबर चार यहां पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य, सत्य कथन बताना है दोस्तों। और ये चार कथन लेकर आया हूं, इनसे आगे क्वेश्चन भी आपको मिल जाएंगे सभी से। केंद्रीय इलेक्ट्रोकेमिकल शोध संस्थान बोरखेड़ा कोटा में स्थित है, यह आपका असत्य है। केंद्रीय साल्ट शोध संस्थान सांबर जयपुर में स्थित है, यह भी असत्य है। आगे देखिए, केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग शोध संस्थान पिलानी झुंझुनू में है, यह आपका सही रहेगा। यहाँ पे तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, Rajasthan state mines mineral limited एवं राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर लिमिटेड ने संयुक्त रूप से राज्य में किस जगह राजस्थान राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर नाम से डीएपी खाद का कारखाना स्थापित किया है? कोटा, कपासन चित्तौड़गढ़, देबारी उदयपुर या सांबर जयपुर। यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से देख लेना। कपासन चित्तौड़गढ़ के अंदर ये कारखाना डीएपी का कारखाना है वो स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, राज्य में हस्तशिल्प के निर्यात में वृद्धि हेतु राज्य सरकार द्वारा हैंडीक्राफ्ट के लिए स्पेशल इकोनॉमिक जोन स्थापित किया गया है। कहां पर? बोरानाडा जोधपुर, निमराना अलवर, भिवाड़ी अलवर या कोटा। कहां पर है? बोरानाडा जोधपुर के अंदर। एक नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह में चलिए, सुमेलित कीजिए, सेज दिए गए हैं और उनसे रिलेटेड स्थान दिए गए हैं, आपको करना है सुमेलित। करिए दोस्तों। पहला है ऊन व गलीचा, कहां का? बीकानेर का। आगे देखिए, आगे है दो नंबर पे दोस्तों आपके सूचना प्रौद्योगिकी जयपुर। ये सेज कहां कहां पर स्थित है? महिंद्रा वर्ल्ड सिटी ये भी जयपुर में, और जेम्स एंड ज्वेलरी ये सीतापुरा जयपुर के अंदर। दो तीन चार एक और चारों ही इंपॉर्टेंट, सही रहेगा एक नंबर ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर सत्रह में चलते हैं। स्पेशल इकोनॉमिक जोन के संदर्भ में असत्य कथन को चुनिए। देखिए पहला है सेज औद्योगिक सेवाओं एवं व्यापार हेतु एक विशेष सीमांकित क्षेत्र है, सही है ये कथन तो। दूसरा है, सेज का उद्देश्य औद्योगिक विकास एवं रोजगार की संभावनाओं में वृद्धि करना है, यह भी सही है। सेज में स्थापित उद्योगों को उत्पाद शुल्क एवं अन्य शुल्कों से मुक्त रखा गया रखा गया है, यह भी सही है। तो दोस्तों इनमें से कोई भी असत्य नहीं है, चार नंबर ऑप्शन इनमें से कोई नहीं, सही रहेगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर है हमारा अठारह। बगरू की ब्लॉक प्रिंटिंग के संरक्षण एवं प्रचार के लिए भारत सरकार के scheme for integrated textile park द्वारा राज्य के किस स्थान पर Jaipur integrated text carpet park की स्थापना की गई है? तो दोस्तों बगरू की है तो बगरू में ही होगी, दो नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। राज्य के सतत संतुलित एवं तीव्रित विकास के लिए राज्य सरकार द्वारा राज्य आयोजना बोर्ड को भंग कर, राज्य आयोजना बोर्ड को तो भंग कर दिया और 29 मई 2014 को किस संस्थान की स्थापना की गई है? राज्य वित्त निगम, राज्य डेवलपमेंट परिषद, मुख्यमंत्री सलाहकार परिषद या इनमें से कोई नहीं? मुख्यमंत्री सलाहकार परिषद राज्य आयोजना बोर्ड की जगह। आगे चलिए, क्वेश्चन नंबर 20। दिल्ली मुंबई औद्योगिक कॉरिडोर प्रोजेक्ट के प्रथम चरण में विकसित किया जा रहा है कुसखेड़ा भिवाड़ी, नीमराना, बहरोड, कुकस। किसको किया जा रहा है यहां पर? कुसखेड़ा भिवाड़ी और नीमराना को। एक नंबर ऑप्शन आपका एक व दो सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर 21 है, भामाशाह रोजगार सर्जन योजना के संदर्भ में सही कथन का चयन कीजिए दोस्तों। पहला है, योजना की समावधि 13 दिसंबर 2015 से मार्च 2020 है। भामाशाह रोजगार सृजन योजना को केंद्र सरकार की प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के साथ जोड़ा गया है। इस योजना के अंतर्गत स्वीकृत ऋण 4% ब्याज अनुदान दिया जाएगा। योजना के अंतर्गत सेवा एवं व्यापार हेतु 5 लाख, औद्योगिक क्षेत्र हेतु 10 लाख तक के ऋण का प्रावधान है। चारों ही कथन सही है दोस्तों, उपरोक्त सभी चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर 22, राज्य के किस स्थान पर फ्रांसीसी बहुराष्ट्रीय कंपनी लाफार्जे द्वारा सीमेंट प्लांट की स्थापना की जा रही है? गोटन, निम्बाहेड़ा, कपासन या बूंदी? निम्बाहेड़ा के अंदर। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्न में से भीलवाड़ा को किस नाम से जाना जाता है? राजस्थान का मैनचेस्टर, कपड़ा निर्यात शहर, पावरलूम मेगा क्लस्टर शहर या उपरोक्त सभी। ये सभी नाम है भीलवाड़ा के दोस्तों, उपरोक्त सभी आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर 24 है, निम्न में कहाँ हाथ से कागज का निर्माण नहीं किया जाता है? सांगानेर जयपुर, गोसुंडा उदयपुर, बगरू जयपुर, एक व दो। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, बगरू के अंदर हाथ से कागज का निर्माण नहीं होता है। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 25 है, राज्य के निम्न में से किस जिले में कांच उद्योग स्थापित हुआ है दोस्तों? धौलपुर, डूंगरपुर, सिरोही और चित्तौड़गढ़। धौलपुर के अंदर एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 26 है, औद्योगिक संभावनाओं के आधार पर राजस्थान के निम्नलिखित में से कौन से जिले ए श्रेणी के अंतर्गत आते हैं दोस्तों? बांसवाड़ा, नागौर, टोंक, सीकर ये तो नहीं आते। उदयपुर, अलवर, कोटा और भीलवाड़ा सही है दोस्तों, ये आते हैं औद्योगिक संभावना के आधार पर ए श्रेणी के राज्य, ए श्रेणी के जिले। उदयपुर, अलवर, कोटा और भीलवाड़ा, दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 27 देखिए, राजस्थान विनियोग प्रोत्साहन योजना 2014 किस पर लागू होगी? नए और वर्तमान के उद्यमी जो नए उद्योग स्थापित करने के लिए विनियोग कर रहे हैं, सही है दोस्तों, ये एक नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 28, राज्य में राजस्थान स्टार्टअप पॉलिसी 2015 का प्रमुख उद्देश्य क्या है? राजस्थान स्टार्टअप पॉलिसी 2015 उद्योग स्थापना हेतु निःशुल्क जमीन आवंटन, युवा उद्यमियों को स्वयं का उद्यम स्थापित करने के लिए वित्तीय सहायता उपलब्ध कराना। दो नंबर ऑप्शन यहाँ पे आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 29 है, अलवर के किस औद्योगिक क्षेत्र में सिरेमिक उत्पादक का कार्य प्रारंभ हो गया है? किसमें? भिवाड़ी, नीमराना, गिलोट या सीतापुरा? गिलोट के अंदर। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 30 है, राज्य के किस स्थान पर केंद्र सरकार की ओर से M M M E technology प्रशिक्षण केंद्र का स्थापित किया जा रहा है? किस जगह पर दोस्तों, किस जगह पर स्थापित किया जा रहा है? एम एस एम, यहाँ पे दोस्तों M S M E technology प्रशिक्षण केंद्र कहां पर, कहां पर? भिवाड़ी के अंदर। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 31 है, राज्य में निम्नलिखित में से किस स्थान पर निर्यात संवर्धन औद्योगिक पार्क, निर्यात संवर्धन औद्योगिक पार्क कहां पर स्थापित किया जा रहा है? सीतापुर जयपुर में, बोरानाडा जोधपुर में, नीमराना अलवर में, तीनों जगह। उपरोक्त सभी। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में किस स्थान पर जापानी कंपनियों द्वारा निवेश के लिए औद्योगिक पार्क की स्थापना की गई है? भिवाड़ी, निमराना, कहरानी या पाथरेड़ी? निमराना के अंदर। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तैतीस, राज्य में कृषि आधारित उद्योगों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से रिको ने राज्य में एग्रो फूड पार्क स्थापित किया है। एग्रो फूड पार्क कहाँ स्थापित किया है? रिको ने रानपुर कोटा में किया है, बोरानाडा जोधपुर में किया है, श्रीगंगानगर में किया है और अलवर में किया है। उपरोक्त सभी जगह यानी चारों जगह एग्रो फूड पार्क स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, राज्य में वह जिला जहां रिको द्वारा स्टोन पार्क की स्थापना नहीं की गई है, जयपुर, धौलपुर, जोधपुर या करौली? जयपुर के अंदर नहीं की गई है। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, राज्य में किस जगह auto component cable and garment zone की स्थापना की गई है? Auto component cable and garment zone की स्थापना राज्य में अलवर में की गई है और अलवर में कहां पर की गई है? पाथरेड़ी के अंदर। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, राज्य में रिको तथा दक्षिण कोरियाई व्यापार संवर्धन एजेंसी, दक्षिण कोरिया की एजेंसी है कोटरा और रिको राजस्थान का, इनके द्वारा किस स्थान पर कोरियाई पार्क की स्थापना की जा रही है दोस्तों? कहां पर की जा रही है? भिवाड़ी अलवर, गिलोट अलवर, सीतापुरा जयपुर या कुकस जयपुर? गिलोट अलवर के अंदर। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सुमेलित नहीं है, कौन सा नहीं है? देखिए, होंडा सिएलो कार परियोजना कुशखेड़ा भिवाड़ी सुमेलित है। होंडा मोटरसाइकिल व स्कूटर्स इंडिया प्राइवेट लिमिटेड ये टपुकड़ा अलवर ये भी सुमेलित है। Sports car factory Kukas Jaipur ये भी सुमेलित है। MEMU rail coach factory Jaipur ये गलत है दोस्तों, MEMU rail coach factory Jaipur में नहीं है मित्रों, कहां पर? भीलवाड़ा जिले में की जाएगी इसकी स्थापना। तो यहां पे आपका चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, वर्ष 2009-10 में राज्य सरकार द्वारा संचालित आदिवासी क्षेत्र औद्योगिक संवर्धन योजना किन जिलों में लागू की गई है? सिरोही, डूंगरपुर, बांसवाड़ा या उपरोक्त सभी, इन तीनों जिलों के अंदर ये लागू की गई है। आदिवासी क्षेत्रों के अंदर औद्योगिक संवर्धन योजना है, वो सिरोही, डूंगरपुर और बांसवाड़ा, इन सभी में सही रहेगा आपका चार नंबर ऑप्शन उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, राज्य में केंद्र सरकार द्वारा संचालित inland container depot, inland container depot कहाँ स्थित है? जयपुर, जोधपुर, रावण रोड, कोटा या उपरोक्त सभी। दोस्तों ध्यान से देख ले, इनलैंड कंटेनर डिपो जयपुर में भी है, जोधपुर में भी और कोटा में भी है। राउंड रोड कोटा में स्थित है। उपरोक्त सभी चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए चालीस नंबर, राजस्थान राज्य औद्योगिक विकास एवं विनियोजन निगम रिको ने जापान की किस कंपनी से निमराना अलवर औद्योगिक क्षेत्र में जापानी इकाइयां स्थापित करने का एमओयू किया है दोस्तों? तो जापान की कौन सी कंपनी है? कोटरा, ये तो दक्षिण कोरिया ही है। आगे देखिए जेट्रो, मित्सुबिशी या हेट्रो, जेट्रो कंपनी के साथ। दो नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, credit linked capital subsidy scheme का उद्देश्य क्या है? एमएसएमई क्षेत्र को तकनीकी उन्नयन सुविधा प्रदान करना। एक नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस देखिए, राजस्थान की हस्तशिल्प वस्तुओं को राजस्थान लघु उद्योग निगम किस ब्रांड नाम से विपणन करता है? यह बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। राजस्थान की हस्तशिल्प वस्तुएं हैं, उनको राजस्थान लघु उद्योग निगम बोर्ड है वो किस ब्रांड के नाम से विपणन करता है? राजदरबार, राजस्थली, राजदर्पण या महाराजा? राजस्थली के नाम से। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तियालीस है, राजस्थान में टायर और ट्यूब बनाने का सबसे बड़ा कारखाना स्थापित है? केलवा, कांकरोली, करौली या कोटपुतली? टायर और ट्यूब बनाने का सबसे बड़ा कारखाना कांकरोली के अंदर। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर चवालीस, निम्न को सुमेलित कीजिए। इनको करना है आपको सुमेलित। देखिए केस्टन मीटर कंपनी, कंपनी और उसका स्थान पूछा दोस्तों। केस कैप्सटन, कैप्सटन जो मीटर कंपनी है ये कहां पर स्थित है? जयपुर में स्थित है और पाली में भी है इसकी ब्रांच, तो जयपुर और पाली। इंस्ट्रूमेंटेशन लिमिटेड ये कहां पर है? कोटा के अंदर। सिमको वैगन फैक्ट्री जो हमने देखी थी रेल कोच वाली, ये भरतपुर में है। और नेशनल इंजीनियरिंग इंडस्ट्रीज ये है आपकी जयपुर में। तो यहाँ पे आप देखिए दोस्तों सही रहेगा तीन एक दो चार, ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, निम्न में से असंगत है कौन सा है? पहला Hindustan machine tools corporation Ajmer, Rajasthan electronics corporation Jaipur, सहकारी कीटनाशक कारखाना उदयपुर, फ्लोरस्पार संयंत्र डूंगरपुर ये नहीं है दोस्तों, चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर छियालीस, निम्न में सत्य है। पहला है हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड उदयपुर की स्थापना 10 जनवरी 1966 को राज्य में जस्ते के खनन एवं परिशोधन हेतु की गई, सही है ये तो। हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड खेतड़ी की स्थापना 1967 में अमेरिका की वेस्टर्न नेप इंजीनियरिंग कंपनी की सहायता से की गई, यह भी सही है। हिंदुस्तान मशीन टूल्स अजमेर की स्थापना चेकोस्लोवाकिया में की मदद से उन्नीस सौ सड़सठ में की गई, यह भी सही है। उपरोक्त सभी ये सही है। और स्थापना किसकी सहयोग से की गई, इनका क्वेश्चन भी आजकल बहुत एग्जामों में आता है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, निम्न में से केंद्र सरकार का उपक्रम नहीं है, कौन सा नहीं है? देखिए, Sambar salts limited, modern bakeries, Rajasthan drugs and pharmaceuticals limited Jaipur, Rajasthan chemicals works Didwana. केंद्र सरकार का उपक्रम इनमें से नहीं है आपके चार नंबर वाला राजस्थान केमिकल वर्क्स डीडवाना, ये राज्य सरकार का उपक्रम है। आगे चलिए, राज्य सरकार ने अपनी पहली औद्योगिक नीति कब जारी की थी? पहली औद्योगिक नीति 21 जून 1978 को, एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, सही कथन पर चिन्ह लगाइए। इनमें से सही कथन पहला, सिमको माल डिब्बा कारखाना भरतपुर में आठ वर्ष बाद पुनः शुरू हो गया है, पहला ही आपका सही है दोस्तों, एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। और चलते हैं पचास नंबर क्वेश्चन की ओर। राष्ट्रीय डिजाइन संस्थान में भौगोलिक सूचक पद में शिल्प कला में जिनका सूचीकरण किया गया है वे है ब्लू पोट्री जयपुर की एवं चिकनी मिट्टी उद्योग उदयपुर का। एक नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। तो मित्रों एक बार कमेंट करके बता दे कैसे लगे प्रश्न, अगर किसी भी प्रकार का कोई डाउट आपको लग रहा है तो वो भी जरूर कमेंट करें। वीडियो को लाइक शेयर करें, नए साथी चैनल को सब्सक्राइब करें और आप सभी को मेरी ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।